ईलाइट Study प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है। इस सीरीज में हम डिस्कशन कर रहे हैं जूनियर ऑफिस असिस्टेंट की कोचिंग के बारे में। आज का लेक्चर नंबर पंद्रह जो कि संबंधित है internet से। Internet बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, चाहे आपकी पढ़ाई की बात करें या आपकी दैनिक लाइफ की बात करें। तो हम अच्छे से इसको समझेंगे internet क्या होता है और किस तरह के प्रश्न यहाँ से आपसे पूछे जा सकते हैं, संपूर्ण डिस्कशन करेंगे। पीछे के चौदह लेक्चर सुन लीजिएगा, काफ़ी बहुमूल्य अध्ययन सामग्री के साथ ही आप लोगों को पढ़ाई यहाँ पर करवाई जा रही है। तो आइए शुरुआत करते हैं सबसे पहले इंट्रोडक्शन से। The Internet is the global system of interconnected computer networks that uses the Internet Protocol, so T C P and I P to communicate between network and devices. देखिए, इससे भी सरल सी मैं आपको परिभाषा बता देता हूँ कि नेटवर्क internet क्या है। आप इसको इस तरह से भी याद याद रख सकते हैं कि it is a network of networks. मतलब छोटे छोटे नेटवर्क्स क्या है, इस तरह के जो नेटवर्क्स होते हैं सारे आपस में जुड़ जाते हैं तो हमारे पास क्या बन जाता है, एक हमारे पास एक विशाल रूप बन जाता है जिसे क्या कहा जाता है, internet कहा जाता है। हिंदी में इसे एक ऐसा जाल कहा जाता है जिससे पूरी दुनिया जकड़ी हुई है। और आज के इस आधुनिक युग में शायद internet के बिना मानव जीवन की कल्पना भी थोड़ी सी टेढ़ी खीर ही लगती है, क्योंकि internet हर जगह पे किस तरह से हावी हो रहा है। अब इसकी बात कर लेते हैं कि इसकी शुरुआत कहाँ से हुई थी, ठीक है जी। तो यहाँ पे देखिए डेफिनेशन में भी आपको बताया गया है कि the internet is a network of networks, millions of computers all over the world are connected through the internet. Computer users on the internet can contact one another anywhere in the world. पूरी दुनिया में कहीं भी हम बैठे होंगे internet से हमारी कनेक्टिविटी बन सकती है। In uh, 1969, Department of Defense of USA started a network called it ARPANET. देखिए इसकी आपने एब्रीविएशन भी याद रखनी है। ARPANET क्या होता है, Advanced Research Projects Administration Network. 1969 में जो अमेरिका का डिफेंस डिपार्टमेंट है, देखिए अमेरिका काफ़ी लार्ज एरियाज में फैला हुआ है, तो जो उनकी डिफेंस है काफ़ी एक्टिव रहते हैं अपने देश को प्रोटेक्ट करने के लिए। तो इनको एक ज़रूरत है कि हम जल्दी से कम्युनिकेट कर पाएँ, सिक्योर कम्युनिकेट हो, तो ये इनकी ज़रूरत थी। वहाँ पे डिफरेंट तरह की जियोग्राफिकल लोकेशंस पे किस तरह से जो आर्मी सर्विसेज है उन तक मैसेज पहुँचाया जा सके। तो इस जननी देखिए जो उनकी कहते हैं कि need is the mother of invention, तो इनकी ये ज़रूरत थी और इसी की देखिए पहला सुराग हमें यहाँ पे मिलता है और internet की इन्वेंशन होती है। बाकी कंप्लीट हिस्ट्री आप लोग यहाँ से पढ़ लीजिएगा, हल्का सा ओवरव्यू आपको हमने यहाँ पे दे दिया। अब इस डायग्राम के माध्यम से समझ लेते हैं, देखिए internet क्या है। Internet के ऊपर वेबसाइट्स होती है और वेबसाइट्स कहाँ पे ओपन होती है, ब्राउज़र के ऊपर ओपन होती है, इतना तो आपको ज्ञात ही होगा। जितनी भी हमारी इंफॉर्मेशन होती है internet में किसके जरिए हमारे पास पहुँचती है, वेबसाइट्स के माध्यम से पहुँचती है। आज की डेट में हम बात करें तो सोशल मीडिया काफ़ी पॉपुलर एक कंसेप्ट है जो कि internet के ऊपर काफ़ी ज़्यादा चलता है, हमारी पर्सनल लाइफ की बहुत ज़्यादा एक्टिविटीज़ से रिलेटेड है। मार्केटिंग की बात करें, नेटवर्किंग है, ई कॉमर्स है, ब्लॉग्स है, सारी की सारी एक्टिविटीज़ परफॉर्म की जाती है वेबसाइट के माध्यम से। अब देखिए, यदि आप कम समय में ज़्यादा पढ़ना चाहते हैं और अच्छे से आप इस परीक्षा में क्वालिफाई करना चाहते हैं तो आपको क्या करना है। इन सिंपल वर्ड्स यहाँ पे देखिए पूरी के पूरी समरी हमारी टीम ने यहाँ पे आप लोगों के लिए लेकर आया है। हल्का हल्का इसको ओवरव्यू कीजिएगा, किताब आपके पास होगी, यदि नहीं है आपके पास किताब तो आपको क्या करना है, इस वेबसाइट पे जाना है Study को डॉट इन पे, वहाँ पे आपको JOA it नाम से किताब मिलेगी, उसकी डिस्क्रिप्शन में जाना है, उसको अच्छे से चेक कर लेना है कि किताब के अंदर क्या क्या कंटेंट है। आप उस डिस्क्रिप्शन को पढ़ के खुद ही समझ जाएंगे कि ये सच में एक अच्छी किताब है और इस किताब को अपने पास रखना है। जब हम आपको यहाँ से पढ़ाएंगे तो आपको कुछ डायरेक्शन भी दी जा रही है कि इन चीज़ों को आपने सेल्फ स्टडी में करना है। ऐसा इसलिए किया जा रहा है क्योंकि 656 पेजेस की किताब को यहाँ पर बढ़ाना संभव नहीं है। हमारा प्रयास है कि आपकी एक अच्छे से हेल्प की जाए ताकि आपको इस परीक्षा में आप बेहतर स्कोर कर सकें। तो ये जो हिस्ट्री है देखिए 1958 से यहाँ पे शुरू की गई है। मैंने ऊपर आपको ओवरव्यू में 1969 के बारे में बताया था, इसको आपने हल्का सा ओवरव्यू खुद कर लेना है। और देखिए यहाँ तक आप पहुँचेंगे तो यहाँ पे देखिए आपको लास्ट में 2001 तक पहुँच जाएंगे। देखिए काफ़ी ज़्यादा इन्वेंशंस यहाँ पे देखने को मिलती है। ये 1990 वाली है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पे HTML को इन्वेंटेड किया गया था टिम बर्नर्स के द्वारा। उसके बाद तो internet की, कंप्यूटर की पूरी दुनिया ही बदल गई थी। जो वेबसाइट का कंसेप्ट है इसी भाषा में वो बनता है, इसे internet की मदर लैंग्वेज भी कहा जाता है। तो आपने याद रखना है 1990 में टिम बर्नर्स ली ने इसे इन्वेंट किया था। यूजेस ऑफ internet की बात करें तो आपसे पूछ लिया जा सकता है कि कहाँ पे internet का यूज़ नहीं होता है। तो हल्का से जल्दी से आइए इसको एक क्विक सा रिव्यू कर लेते हैं। सर्च इन्फॉर्मेशन है, ईमेल एंड चैटिंग है, online communication, social networking, software sharing है, ऑनलाइन लर्निंग है, ऑनलाइन बुकिंग, ऑनलाइन शॉपिंग है, ऑनलाइन बैंकिंग है, exchange view on topics of communities, posting of information for general interest है, प्रोडक्ट प्रमोशन है। ठीक है जी, तो यहाँ यहाँ पे internet का इस्तेमाल होता है। इसके अलावा भी बहुत सी फील्ड है जहाँ पे internet का इस्तेमाल हो रहा है। आज की डेट में ये खोजना काफ़ी कठिन कार्य हो सकता है कि internet का इस्तेमाल कहाँ पर नहीं हो रहा है। तो आइए समझ लेते हैं ऐसी internet की दुनिया जो इतनी आवश्यक चीज़ें हमारे जीवन में बन चुकी है तो इसके एडवांटेजेस क्या है। देखिए साधारण भाषा में भी internet को क्या कहा जाता है, it is an ocean of the information. इतनी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन internet के ऊपर है कि जैसे समुद्र से आप एक पानी का लोटा निकाल लेते तो उसमें कोई फर्क नहीं पड़ता, इसी तरह से आप internet को कंसिडर कर सकते हैं, it is an ocean of information. It is a place where we can show our company's presentations all over the world. It provides an opportunity to communicate with near and dear ones all over the world at the, uh, at the least cost. Okay, काफ़ी कम कॉस्ट पे आप कम्युनिकेशंस इसके माध्यम से कर सकते हो।
It offers employment opportunity all over the world. देखिए आज की डेट में तो बहुत ज़्यादा जो रोज़गार है internet के माध्यम से ही पैदा हो रहा है और ऐसा भी अनुमान लगाया जा रहा है कि आने वाले समय में जो सूचना प्रौद्योगिकी के साथ में जुड़ेगा शायद वही रोज़गार का सपना उसका साकार होगा, क्योंकि सूचना प्रौद्योगिकी के साथ में ही आपको अपना रोज़गार ढूंढना होगा। It is a source of entertainment to all the guys. देखिए आज के गाइस की तो क्या बात की जाए, किस तरह को internet के ऊपर अपना समय व्यतीत करते हैं। नेक्स्ट जनरेशन तो ऐसा लगता है कि internet के लिए ही शायद ये अपना जीवन यापन करने के लिए पैदा हुए हैं, लेकिन कोई बात नहीं, ये सेकेंडरी इशू है। हर मानव के जीवन में internet ने एक अहम भूमिका का निर्वहन आज के समय में देख कर रहा है। ठीक है जी। आगे इसके थोड़े से डिसएडवांटेजेस भी है। ठीक है, आप शायद आजकल तो ये हैकिंग एटसेट्रा की बहुत ज़्यादा घटनाएँ देखने को मिल रही है, फ्रॉड्स internet के माध्यम से बहुत ज़्यादा हो रहे हैं, तो आप लोग भी अवेयर रहिएगा, ये इसकी कमियां हैं। Children may be expanded to topic of censored at their topics, it can be time waste if not proper use. यदि आपको internet का सही इस्तेमाल करना नहीं आता तो आप अपने समय की बर्बादी कर रहे हो और अपनी हेल्थ को भी आप खो रहे हो। How internet function, internet कैसे काम करता है। It is not a government organisation, इतना समझ लीजिए, ये कोई सरकार का तंत्र नहीं है या डिफरेंट तरह की सरकार आपस में नहीं मिली है। The utility authority of the internet is the internet society. ठीक है जी, जिसके दम है, जिसमें सर्विस प्रोवाइड करने का दम है, वही इसको मैनेज करते हैं। ठीक है, लेकिन सरकार के कुछ नॉर्म्स वहाँ पे फॉलो करने होते हैं। Internet की जो सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है उसका नाम है ईमेल, जिसे आप एब्रीवेट भी कर सकते हो। It stands for electronic mail. पहले प्राचीन समय में हम चिट्ठी पत्रियों के माध्यम से अपना कम्युनिकेशन करते थे, लेकिन वर्तमान समय में हम क्या कर सकते हैं, इलेक्ट्रॉनिक मेल भेज सकते हैं। भी आपके उस चिट्ठी की तरह ही होता है कि बस उसमें आपको हाथ से लिखना है, यहाँ पे आपको कंप्यूटर से लिखना है। उसमें बहुत ज़्यादा त्रुटियाँ होती थी, यहाँ पे त्रुटियाँ बहुत कम है। आप इमीडिएटली इंस्टेंट सर्विस हमें ईमेल के माध्यम से हम अपना किसी भी तरह का कोई डॉक्यूमेंटेशन है या अदर एक्टिविटीज़ भी परफॉर्म कर सकते हैं। W W W stand for world wide web. आपको पहले भी कहा, अभी पुनः मैं अपने वर्ड्स रिपीट कर रहा हूँ कि internet के ऊपर जितनी भी इंफॉर्मेशन है वो किस में स्टोर की जाती है, वेबसाइट्स के माध्यम से ही स्टोर की जाती है। वेब पेजेस, <clears throat> देखिए जो हमारी वेबसाइट्स होती है यहाँ पे डिफरेंट तरह के वेब पेजेस होते हैं। वेब पेजेस में क्या होते हैं, हाइपर लिंक्स बने होते हैं। अभी हाइपर लिंक्स क्या होता है, जब आप internet के ऊपर किसी लिंक के ऊपर क्लिक करते हैं, ब्लू कलर में वो डिस्प्ले होता है। वो जब आपका कर्सर या आपका पॉइंटर वहाँ पर जाता है तो उस टेक्स्ट के सामने जब आपका पॉइंटर जाएगा तो एक हैंड का सिंबल बन जाता है। उसका मतलब है कि आप यदि इस लिंक के ऊपर क्लिक करेंगे तो उसके आगे भी कोई इन्फॉर्मेशन है। ठीक है जी, तो हमारी सारी की सारी जो internet की एक्टिविटीज़ है किस तरह से चलती है, थ्रू हाइपर लिंक ये काम करती है। तो आपने याद रखना है हाइपर लिंक क्या होता है, एक लिंक होता है जो कि ब्लू कलर से मतलब उसका मतलब होता है कि उसके आगे भी कोई और इन्फॉर्मेशन छुपी हुई है। क्लियर जी। एक चीज़ का आपने और याद रखना है, कई बार छोटी परीक्षाओं में प्रश्न भी पूछ लिया जाता है कि वेबसाइट में होम मेनू का मतलब क्या होता है। होम मेनू के ऊपर आप जब क्लिक करते हैं उसका मतलब है जो आपकी वेबसाइट है उसके बिल्कुल जो स्टार्टिंग का पेज है वहीं पर आप पहुंच जाएंगे।
बेसिक फीचर्स ऑफ internet, तो internet के ऊपर देखिए कौन कौन से फीचर्स है। यहाँ पे एफटीपी है, फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल वहाँ पे काम करता है। Standard network protocol used for the transfer of computer files between a client and server on a computer network. अगला कंसेप्ट है telnet. Telnet is an application protocol used on the internet और local area network to provide a, a bidirectional interactive text oriented communication facility using a virtual terminal connection. Telnet is the internet service that allow B to log into a remote internet computer working. ठीक है जी। उसके बाद है कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ internet. जल्दी से हम इन्हें भी एक बार क्विक स्टडी कर लेते हैं। ग्लोबल सिस्टम ऑफ इंटरकनेक्टिविटी है, रोबस्ट आर्किटेक्चर है, इंटरएक्टिविटी है, डोमेन नेम सर्विस यूज इसमें किया जाता है, इजी टू यूज है, लो कॉस्ट है, ई कॉमर्स एक्टिविटीज़ भी आप यहाँ पे परफॉर्म कर सकते हो। ठीक है जी। तो वेब ब्राउजर आपको समझा दिया। यदि आपको यहाँ से एक प्रश्न और समझ, वेब ब्राउजर का मतलब क्या होता है, internet के ऊपर किसी भी वेबसाइट को ओपन करने के लिए हम किसका इस्तेमाल करते हैं जी, वेब ब्राउजर का इस्तेमाल करते हैं। कुछ पॉपुलर वेब ब्राउजर से इनके नाम आपको याद रखने हैं, यहाँ से प्रश्न बनेगा। गूगल क्रोम है, मोजिला फायरफॉक्स है, नेटस्केप है, <coughs> सफारी है, एप्पल है और मैक वेब है। ये सारे क्या है, कुछ पॉपुलर वेब ब्राउजर्स हैं जिनका हम इस्तेमाल करते हैं किसी भी तरह की इंफॉर्मेशन को सर्च करने, किसी भी तरह की वेबसाइट्स को ओपन करने के लिए। अब अगला कंसेप्ट है सर्च इंजन। ठीक है जी। देखिए दो सर्च होते, दो शब्द होते हैं हमारे पास, एक सर्च है और एक रिसर्च है। सर्च का मतलब होता है ढूंढना, रिसर्च का मतलब होता है बार बार किसी तथ्य के ऊपर आपने उसको उसको ढूंढा है और उसके बाद आप किसी कंक्लूजन पे पहुंचते हैं। तो यहाँ पे हम सर्च की बात है, सर्च का मतलब है ढूंढना। तो internet के ऊपर जब भी हम सर्च की बात करते हैं तो इसके साथ में गूगल शब्द जुड़ जाता है। गूगल काफ़ी पॉपुलर एक सर्च इंजन है जिसका पूरी दुनिया में इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन उसके अलावा भी कुछ काफ़ी फेमस ही कहेंगे नहीं, ये भी फेमस है अपने आप में, क्योंकि इनका भी इस्तेमाल बहुत ज़्यादा होता है किसी भी तरह की इंफॉर्मेशन को internet के ऊपर सर्च करने के लिए। सबसे पहला है याहू डॉट कॉम है, इनफाइन डॉट कॉम है, आई एक्स क्यूक डॉट कॉम है, हॉटबॉट डॉट कॉम है, लाइकोस डॉट कॉम है, इन्फोसिक डॉट कॉम है। ये क्या है, ये भी पॉपुलर सर्च इंजन है, आपने याद रखना है। यहाँ से भी आपको कोई ना कोई एक एमसीक्यू देखने को मिल सकता है। हर बार की तरह इस चैप्टर में भी हम वैसे ही पढ़ेंगे जैसे आपको पहले थ्योरी पढ़ाई, अब समरी की तरफ जाएंगे। लेकिन आपको ज्ञात होगा समरी में आपको सेल्फ स्टडी करनी होती है और इस समरी को आपने ज़रूर पढ़ना है। क्यों पढ़ना है? क्योंकि यहीं से प्रश्न निकलते हैं। ये बहुत ही महत्वपूर्ण समरी है, बहुत ही सिंपल परिभाषा में देखिए यहाँ पे एक शब्द की बात करें, कुकीज़। कुकीज़ क्या होता है? Cookies are files created by sites you visit, they make your online experience easier by saving browsing information. तो ठीक है जी, यहाँ पे आप समझ गए होंगे, ये सारी चीज़ें आपने यहाँ से थोड़ा सा सेल्फ स्टडी में कर लेनी है।
उसके बाद हम यहाँ पे पढ़ते हैं कुछ इंपॉर्टेंट एब्रीवेशंस। तो ये एब्रीवेशन से भी आपको एक या दो प्रश्न जरूर देखने को मिलेंगे, तो एब्रीवेशन भी पढ़ते रहिएगा। और लास्ट में हम करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट एमसी सिंगल लाइनर्स और उसके बाद पढ़ेंगे हम एमसीक्यू के बारे में। पहला प्रश्न है, in dash the US Department of Defence sponsored a project name ARPANET. तो आपको पहले भी पढ़ाया कब किया गया है जी, 1969 में से किया गया अर्पानेट को आपने याद रखना है। The communication protocol used by internet is, तो उसे क्या कहा जाता है जी, TCP and IP protocol stands for transmission control protocol है या internet प्रोटोकॉल है। Net stands for network address transistor है। The email received are stored in, कहाँ पे जाती है जी, इनबॉक्स में जाते हो, जिन चीज़ों को आप भेज देते हो कहाँ पे जाती है, सेंट में जाती है। अब यहाँ से एक और प्रश्न लेते हैं, टेलनेट इज यूज टू, किसके लिए इसका यूज़ किया जाता है, to connect to remote computing के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो आइए कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यू भी डिस्कस कर लेते हैं। Free of cost repair of software bug available at internet is used, तो उसे क्या कहा जाता है जी, वर्जन, अपग्रेड, ट्यूटोरियल या patch. That is the right answer is here option number D, patch. Next one is Yahoo is a, ठीक है जी, तो यहाँ पे देखिए इसको हमने रेक्टिफाई कर दिया है जो हमारी बुक है। तो याहू क्या है, ब्राउजर है, प्रिंटर है, सर्च इंजन है या क्या है, इंडियन इंजन है। तो ये है जी याहू एक सर्च इंजन है। आपने पहले भी हमने आपको इस चैप्टर को भी अभी ये प्रश्न भी हमने पढ़ा था, ठीक है। तो ये सारे के सारे सर्च इंजन भी आपने अच्छे से याद कर लेने हैं। The internet was originally a project of which agency, तो किसका है जी, अर्पानेट। आपने देखा अर्पानेट से ही इसका उद्गम हमें देखने को मिलता है। H T M is use to, किसके लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है, वेब पेजेस को बनाने के लिए। 1990 या इक्यानवे के पास काफ़ी पॉपुलर हुई है, टिम बर्नर्स ने इसे बनाया था और उसके बाद internet की दुनिया पूर्ण रूप से बदल गई थी। I S D N required क्या करता है जी, ये मॉडम को, स्विच को, राउटर को या नन ऑफ दिस। तो यहाँ पे इसका आंसर होगा option number D, none of the above. Which one of the following is not a search engine, Bing, Yahoo, Google या फिर विंडोज। तो यहाँ पे सही उत्तर क्या है, विंडोज। विंडोज <coughs> क्या है जी, ये ऑपरेटिंग सिस्टम है। किस तरह का ऑपरेटिंग सिस्टम है, ये सिस्टम ऑपरेटिंग सिस्टम है। हमने ऑपरेटिंग सिस्टम के चैप्टर में पढ़ा, दो तरह के ऑपरेटिंग सिस्टम होते हैं। सिस्टम ऑपरेटिंग सिस्टम ऐसे ऑपरेटिंग सिस्टम जो हमारे कंप्यूटर को वर्किंग करने के लिए रेडी करते हैं, और दूसरे होते हैं हमारे पास एप्लीकेशंस सॉफ्टवेयर जिनका इस्तेमाल किया जाता है किसी भी स्पेसिफिक प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। अगला प्रश्न है नेटस्केप। नेटस्केप क्या है, तो यहाँ पे देखिए जी नेटस्केप क्या है, सर्च इंजन है या मेल सर्वर है, ब्राउज़र है या क्या है फिर लैन है। तो हमने पढ़ा था अभी थोड़ी देर पहले कि नेटस्केप क्या है, ब्राउज़र है। ब्राउज़र का इस्तेमाल किसी तरह की वेबसाइट को एक्सेस करने के लिए we can use the browsers. Verification of a login name and password is known as, तो उसे क्या कहा जाता है जी, कॉन्फ़िगरेशन, एक्सेसिबिलिटी, ऑथेंटिकेशन या logging in. The right answer is here option number three, authentication कहा जाता है जब हम लॉगिन करके पासवर्ड करके उसमें एक्सेस करते हैं जो भी इंफॉर्मेशन आपको चाहिए हो।
And internet terminology IP means, तो आईपी क्या होता है जी? Internet protocol. Internet Explorer falls under operating system, compiler, browser या आईपी एड्रेस, तो जी इसे कहा जाता है browser. Document on the web page is called, देखिए जो वेबसाइट के ऊपर आपके डॉक्यूमेंट्स होते हैं उसे क्या कहा जाता है? Web page, search engine, home page या ब्राउजर, तो उसे कहा जाता है web pages. Next one is what is the full form of W W W in web addresses, तो इसका मतलब क्या हुआ जी? World wide web. Next one is to find the next bookmark press. देखिए बुक मार्क को प्रेस करने के लिए हम किसका इस्तेमाल करते हैं? कंट्रोल डी का करते हैं। आगे आपको सारी बहुत ज़्यादा हमारे इस किताब में वो डाली गई है, एब्रीवेशंस है, इस तरह की शॉर्टकट कीज़ है, उनका इस्तेमाल भी आप किताब के आगे वाले चैप्टर में करेंगे। तो आपको पुनः बता दें, आपको जाना है इलास्टडी को डॉट इन पर। यहाँ पर आपको एक और किताब मिलेगी जिसका नाम है हिमाचल प्रदेश एक समग्र अध्ययन। जब से इस किताब को तैयार किया गया, हम इस किताब का नियमित रूप से इसका मूल्यांकन कर रहे हैं। मूल्यांकन मत करने का मतलब है हम देखते हैं कितने प्रश्न इस किताब से पूछे जाते हैं। टीजीटी नॉन मेडिकल की परीक्षा हुई, उसमें चौदह में से पंद्रह, पंद्रह में से चौदह प्रश्न इसी किताब से पूछे गए थे। टीजीटी मेडिकल में पंद्रह के पंद्रह प्रश्न इसी किताब से पूछे गए थे। तो काफ़ी बेहतरीन किताब है, खरी उतर रही है हिमाचल प्रदेश की कॉम्पिटेटिव एग्जाम के अभ्यर्थियों के लिए। तो आप इन किताबों को परचेज कीजिए इलास्टडी को डॉट इन से, और अगला लेक्चर आपको नेक्स्ट डे मिल जाएगा। तो आप पढ़ते रहिए और नियमित रूप से अपनी तैयारी को और भी तेज़ कीजिए ताकि आपको मिल सके हिमाचल प्रदेश सरकार में सरकारी नौकरी। Thank you very much. Keep watching Ila Study YouTube channel.